Welcome back again students. हमने पिछले जो हमारा चैप्टर था, पिछला हमारा लेक्चर था, उसमें हमने एडवर्टाइजिंग के बारे में पढ़ा कि एडवर्टाइजिंग क्या है, what is advertising, है ना। तो आज इसी चैप्टर को हम थोड़ा आगे थोड़ा डीपली पढ़ते हैं। आज इस चैप्टर में आपका इसमें दिया है विज्ञापन क्या है, है ना। आपके पसंदीदा मूवीज़ या टीवी सीरियल के बीच में आपको बहुत बार एड्स देखने के लिए मिलते हैं। तो क्या आप जानते हैं कि असल में ये एड्स क्या होता है, ये एडवर्टीज़मेंट क्या होता है? ये तीस सेकंड की स्पॉट, एक कैची सेंटेंस या एक चतुराई से लिखी गई स्लोगन जिसे हम अक्सर अपनी टीवी में देखते हैं, उसी को विज्ञापन कहते हैं। जब भी हम घर में कोई मूवीज़ देख रहे होते हैं अपने अपने टीवी में, अपने कोई कोई सी, अपना फेवरेट सीरियल देख रहे होते हैं, या हम थिएटर में कोई मूवी देख रहे होते हैं, तो अक्सर हमें देखा बीच में कमर्शियल एड्स जो आते हैं। तो क्या इंपॉर्टेंस है इन एड्स का, क्यों ये एड्स इतने इंपॉर्टेंट माने गए हैं कि हम इतनी इतने इतनी मन लगा के हम मूवी देखते हैं, इतना मन लगा के हम आईपीएल मैच देख रहे हैं, अपना हमारे जो फुटबॉल मैच चल रहे हैं, हमारे जितने सब लीग्स हैं वो चल रही हैं, हॉकी मैच चल रहा है हमारा, कबड्डी मैच हमारे चल रहे हैं, उनके बीच में जो कमर्शियल एड्स है ये, ये बार बार आ जाते हैं। तो क्या इंपॉर्टेंस है इन एड्स का हमारी लाइफ में, कि क्या रोल प्ले करते हैं, कितनी इनकी ज़रूरत है, क्या इनके एडवांटेजेस हैं, क्या इनके डिस डिसएडवांटेजेस हैं, तो इसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे। इसमें हम देखते हैं, एक सर्वे के अनुसार एवरेज इंसान दिन में करीब पाँच हज़ार से भी ज़्यादा एडवर्टाइज एडवर्टाइजिंग मैसेजेस पढ़ता है। जी हाँ, ये बिल्कुल ये बात बिल्कुल सच है कि हम लोग डेली प्रतिदिन लगभग लगभग पाँच हज़ार से ज़्यादा मैसेज पढ़ते हैं। वो उनको पढ़ने का तरीका अलग होता है, हमारे पास किसी किसी फॉर्म में आ जाते हैं, किसी किसी पेपर एड में आ जा सकते हैं, कोई हमें वर्बली बोलता है या हम कहीं किसी एड को देखते हैं, कोई पोस्टर देखते हैं या कोई होर्डिंग देखते हैं, तो किसी भी तरीके से वो कुल मिला के लगभग पाँच हज़ार एडवर्टीजमेंट मैसेज हम डेली पढ़ते हैं। ये एडवर्टाइजमेंट्स बहुत से शेप्स, साइज़ और फॉर्म्स यानी आकार में आते हैं। अब लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर ये विज्ञापन क्या होता है, क्यों एडवर्टाइजिंग का इतना ज़्यादा महत्व है? अभी जैसे हमने बताया इनका इतना ज़्यादा महत्व क्यों है कि हम लोग कोई बड़ी दिल लगा के कोई मूवी देख रहे हैं, बहुत टाइम हमने मुश्किल से निकाला मूवी देखने के लिए, लेकिन उसके बीच में भी हम लोगों को ये एड्स देखने होते हैं, ये एड उसके बीच में आते हैं, तो क्या महत्व है इन एडवर्टाइजमेंट्स के? एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं? यदि आपके मन में भी ऐसे सवाल उठ रहे हैं तो बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजमेंट होता क्या है, विज्ञापन क्या है। हिंदी विज्ञापन हिंदी विज्ञापन लेखन का एक ऐसा कार्य होता है जिसमें कि जनता का जनता का ध्यान को किसी और खींचा जाता है, है ना। ज़्यादातर पेड ज़्यादातर पेड पेड अनाउंसमेंट्स की ओर इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि एडवर्टाइजिंग को किसी एक प्रकार तक लिमिट नहीं किया गया है है ना? एडवर्टाइजिंग का कोई लिमिटेशन नहीं है, उसको किसी भी तरीके से प्रेजेंट किया जा सकता है, जैसे कि प्रिंट मीडिया, टेलीविज़न, इंटरनेट या कोई दूसरा स्पेसिफिक मीडियम। जैसे जियो क्या है, इसका इतिहास, क्रेडिट कार्ड क्या है, ये सब चीज़ें हमें कहाँ से देखने के लिए मिलती है? अगर हम रोज़मर्रा, अगर हम मुझे कोई कोई अच्छा नमक खाना है, मुझे कोई अच्छा टूथपेस्ट कोई यूज़ करना है, मुझे मोबाइल फ़ोन अच्छा यूज़ करना है, तो हम सबसे पहले कहाँ जाते हैं? हम सबसे पहले एडवर्टीज़मेंट देखते हैं, इन सब चीज़ों के रिव्यूज़ देखते हैं। ये सब पूरे, ये ये सब जितने भी सोशल मैसेजेस और ये सब हम लोग इसको सर्च करते हैं तो उसमें हम लोग उसके वीडियोस देखते हैं, उसके स्पेसिफिकेशंस क्या हैं, उसमें हमें कोई मोबाइल परचेस करना होता है, उसके हम पूरा उसका कितनी रैम है, कितनी स्क्रीन साइज़ है, कौन सा उसमें डिस्प्ले है, एमोलेड है, सुपर एमोलेड है, तो ये सब चीज़ें हमें कहाँ देखने के लिए मिलती है? उस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग जो ऐड है उसमें हमको ये देखने के लिए मिलती हैं। वहीं अटेंशन अपनी तरफ खींचने से ये तात्पर्य है कि अटेंशन हमेशा सही हो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, है ना? अगर अगर कोई ऐड हमें अपनी तरफ अट्रैक्शन अट्रैक्टिव कर रहा है, अट्रैक्शन कर रहा है अपनी तरफ, तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि वो अट्रैक्शन हमेशा सही हो, वो गलत भी हो सकता है, है ना? तो यहाँ आता है विज्ञापन का अर्थ, डेफिनेशन ऑफ एडवर्टाइजिंग। बहुत से बिजनेस स्पेसिफिक डेफिनेशन में एडवर्टाइजिंग की ये ये कहा कहा गया है कि एडवर्टाइजिंग असल में नॉन पर्सनल होते हैं। ये डिस्टिंक्शन कभी कभार महत्वपूर्ण भी होता है, क्योंकि फेस टू फेस सेल्स का रोल बहुत से जगहों में बिजनेस प्ले करते हैं, बिजनेसेस प्ले करते हैं। वहीं एक सेल फोर्स को अक्सर एक अक्सर एक कंसिडर किया जाता है एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी, है ना, न कि एक एडवर्टाइजिंग स्ट्रेटजी। आसान से शब्दों में कहें तो एडवर्टाइजिंग एक ऐसा पेड फॉर्म है नॉन पर्सनल प्रेजेंटेशन और प्रमोशन का, आइडियाज़, गुड्स और सर्विसेज का एक आइडेंटिफाइड स्पॉन्सर के द्वारा। वहीं इन्हें इसी उद्देश्य से बनाया गया होता है कि ये टारगेटेड सेट के ऑडियंस को प्रभावित कर सकें। यानी एक तरीके से हम देखा जाए तो जैसे हमारा, हम अपने मुजफ्फरनगर शहर में रह रहे हैं, लेकिन हमारे यहाँ अभी भी कुछ बहुत सारी अच्छे ब्रांड्स की गाड़ियों के शोरूम नहीं है। जैसे हमारे यहाँ ऑडी का शोरूम नहीं है, हमारे यहाँ मर्सिडीज़ का कोई शोरूम नहीं है। तो ये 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 डिपेंड करता है। ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ पे इसको परचेस करने वाले लोग नहीं है, लेकिन अगर कंपैरिजन करें दिल्ली से, तो दिल्ली में इसका इसका एक एक बहुत अच्छा एक स्पेस है, इसका उसको खरीदने वाले लोग वहाँ पे ज़्यादा हैं। तो इसका ये सब चीज़ें भी देखनी पड़ती है कि ऑडियंस हमारी किस तरीके की ऑडियंस, या मतलब ऑडियंस से मीनिंग इसलिए है कि कौन सी चीज़ किस जगह पे अच्छे से सेल हो सकती है, वहाँ किस जगह उस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग उसका ऑडियंस अवेलेबल है।
अब आते हैं विज्ञापनों की विशेषताओं के बारे में। तो आइए चलते हैं, अब चलते हैं कि विज्ञापन विभाग के क्या क्या कार्य होते हैं, है ना। पहला होता है, सबसे पहला जो इसमें विशेषता होती है, विज्ञापन पेड फॉर्म होना चाहिए। पेड फॉर्म क्या होता है? एडवर्टाइजिंग में ज़रूरत होती है एडवर्टाइज़र, जिसे कि स्पॉन्सर भी कहते हैं, वो पे करे, है ना, एक ऐसा एडवर्टाइजिंग मैसेज बनाने के लिए जिसमें उन्हें एडवर्टाइजिंग मीडिया स्लॉट खरीदना पड़े और एडवर्टाइजिंग एफर्ट्स को मॉनिटर भी किया जा सके, है ना। तो ये बहुत ज़रूरी है, ये जो इसमें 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 चार हम लोगों ने विशेषताओं के बारे में इसका वर्णन किया है, है ना। तो पहला जो, पहले जो डिफाइन किया हमने, पेड फॉर्म का होना बहुत ज़रूरी है, है ना। इसके साथ ही हमारा सेकंड है प्रमोशन करने के लिए टूल। एडवर्टाइजिंग एक एलिमेंट होता है किसी एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए प्रमोशन को मिक्स करने का एक तरीका है, है ना, कैसे उसको प्रमोशन किया जा सके। तीसरा वन वे कम्युनिकेशन होता है। देखा जाए तो एडवर्टाइजिंग एक वन वे आइटम कम्युनिकेशन होता है जहाँ की ब्रांड कम्युनिकेट करते हैं कस्टमर्स के साथ अलग अलग मीडियम्स के द्वारा, है ना। जितने भी ब्रांड्स हैं वो उन, उनको यूज़ करने के लिए जितने भी उनके कंज्यूमर्स हैं, जितने भी कस्टमर्स हैं, उनके साथ खुद प्ले करते हैं। तो ये वन वे कम्युनिकेशन जो है कहलाता है। इसी के साथ हमारा फोर्थ जिसमें जो है पर्सनल या नॉन पर्सनल होना बहुत ज़रूरी है। एडवर्टाइजिंग का या तो एडवर्टाइजिंग या तो नॉन पर्सनल हो सकता है, जैसे टीवी है, रेडियो है, न्यूज़पेपर है, एडवर्टाइजमेंट्स है, तो इनमें ये ये नॉन पर्सनल है, ये नॉन पर्सनल है। इसमें कोई किसी एक व्यक्ति विशेष के बारे में या एक व्यक्ति विशेष को ही इसमें नहीं हम शो हम लोग शो करते हैं, या किसी एक व्यक्ति विशेष के लिए ही ये ऐड नहीं चलाया गया है। इसको हम नॉन पर्सनल में आता है। पर्सनल की बात करें तो पर्सनल एडवर्टाइजिंग में हाईली हाईली पर्सनल भी हो सकता है, जैसे सोशल मीडिया और दूसरे कुकी बेस्ड एडवर्टाइजमेंट्स के केस में होता है। यानी कुछ लोग जैसे बहुत बहुत इसको उसका उनका एक्चुअली में पर्सनल मैस पर्सनल जो हमारा पर्सनल एडवर्टाइजिंग है उसका कॉस्ट हमारा नॉन पर्सनल से बहुत कहीं ज़्यादा होता है, है ना। तो अ, अभी हम देख सकते हैं कि हमारा आज का जो ये चैप्टर रहा है इसमें हमारा एडवर्टाइजिंग में हमने क्या देखा कि कितना कितना इम्पोर्टेंट रोल हमारी लाइफ में एडवर्टाइजिंग प्ले करता है। अभी इसी इसी क्रम में आपको आगे पूरा, अभी तो सिर्फ हमारा एडवर्टाइजिंग का आपको एक इंट्रोडक्शन इसके बारे में आपको समझाया जा रहा है। अभी हमारा आगे इसके इसकी पूरी क्या क्या कार्य प्रणाली होती है, कैसे कैसे एड एजेंसीज वर्किंग करती हैं, है ना। एच ओ एच ओ सीज़ के बारे में आपको बताया जाएगा, है ना। इसका एडवर्टाइजिंग प्लानिंग है, एग्जीक्यूशन है, है ना। और इसमें किस तरीके से पूरा एक प्रोसेस एड एजेंसी का पूरा होता है वो पूरा आपको वो भी वो भी बताया जाएगा। और हमारा विज्ञापन का एक विज्ञापन फील्ड की जितनी भी जानकारी है तो उसमें हम कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप लोगों को हम इसमें दे सकें। लेकिन उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप लोग लगातार लेक्चर देते रहें, लगातार हमारे साथ बने रहें। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you so much.